हरियाणा के फतेहाबाद की रतिया विधानसभा से भाजपा विधायक लक्ष्मण नापा ने टिकट कटने पर पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने टिकट की घोषणा के बाद आधी रात को ही अपना इस्तीफा पार्टी प्रदेशाध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली को भेज दिया। इसके बाद वह रात को ही काफिले के साथ दिल्ली रवाना हो गए। दिल्ली में वे दोपहर बाद करीब चार बजे कांग्रेस ज्वाइन करेंगे। भूपेंद्र हुड्डा उन्हें पार्टी में शामिल करेंगे। बीती रात को भाजपा ने सड़सठ प्रत्याशियों की लिस्ट जारी की, जिसमें रतिया से लक्ष्मण नापा की जगह पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल को टिकट दी गई है। जानकारी के मुताबिक कुछ दिन से रतिया से सुनीता दुग्गल को उम्मीदवार बनाने की चर्चा चल रही थी, जिसके बाद से ही नापा लगातार पार्टी पदाधिकारियों की मीटिंग करवाकर पार्टी को बगावती तेवर दिखा रहे थे। उनतीस अगस्त को विधायक लक्ष्मण नापा और जिला अध्यक्ष बलदेव ग्रोहा ने स्थानीय वर्करों के साथ मीटिंग की। इस मीटिंग में यह निर्णय लिया गया कि रतिया से स्थानीय नेता को ही टिकट दी जाए। यदि बाहरी उम्मीदवार को टिकट दी गई तो उसका खुलकर विरोध किया जाएगा। मीटिंग के बाद एक लेटर भी जारी किया गया, जिसमें तीन स्थानीय नेताओं के नाम रखे गए। इन तीन नेताओं को ही टिकट का दावेदार बताया गया। इनमें विधायक लक्ष्मण नापा, जिला अध्यक्ष बलदेव ग्रोहा के साथ साथ भाजपा नेता मुख्तार सिंह बाजीगर का नाम शामिल था। इस लेटर के वायरल होने के बाद भाजपा नेताओं ने विधायक व जिला अध्यक्ष के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। आपको बता दें कि नापा 2006 से राजनीति में सक्रिय है। उन्होंने कांग्रेस से राजनीति शुरू की और फिर इनेलो में शामिल हो गए थे। 2011 में हुए उपचुनाव में वे आजाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतरे और हार गए। इसके बाद वे भाजपा में शामिल हो गए और संघ के कई कार्यक्रमों में भाग लिया। 2019 के विधानसभा चुनाव में भाजपा ने उन पर दाव खेला। भाजपा का यह दाव सफल साबित हुआ और लक्ष्मण नापा रतिया से विधायक चुने गए। उन्होंने पचपन हजार एक सौ साठ वोट हासिल किए। नापा ने कांग्रेस उम्मीदवार जरनैल सिंह को 1216 वोटों के अंतर से हराया था। N1 Live की खास खबर।